हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
तहसीलदार ने देर रात को दिया कार्रवाई को अंजाम। तहसीलदार अनूप सिंह ने गुरुवार देर रात को आगरा भट्टा क्षेत्र में माउंट आबू जा रहे बजरी से भरे डंपर को जब्त किया। डंपर को सदर थाने रखवाया। खनन विभाग को सूचना दी। जिला मुख्यालय से आबूरोड पहुंचे खनन विभाग के अधिकारियों ने आवश्यक कार्य को अंजाम दिया। तहसीलदार की ओर से लगातार की जा रही कार्रवाई से बजरी खनन के काले कारोबारों से जुड़े लोगों में हड़कंप मचा हुआ है। अर्बुदाचल में उच्च न्यायालय की रोक के बावजूद बनास नदी में भूरे सोने का अवैध खनन लगातार जारी है। लंबे समय से चल रहे काले कारोबारियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई के अभाव में उनके हौसले बुलंद हो चले हैं, जिसके चलते सूर्योदय के पूर्व शुरू हुआ भूरे सोने का अवैध खनन देर रात तक जारी रहता है। प्रशासन की नाक के नीचे सरेराह बाजार से भरी ट्रैक्टर ट्रॉलियां गुजरती है, लेकिन खनन विभाग मौन साधे हुए है। ऐसे में तहसीलदार की ओर से काले कारोबार के खिलाफ शुरू की कार्रवाई से बजरी का अवैध कारोबार करने वालों में हड़कंप मचा हुआ है। इसी के चलते तहसीलदार ने गुरुवार देर रात आगरा भट्टा क्षेत्र में कार्रवाई को अंजाम दिया। माउंट आबू जा रहे मेसर सुरेंद्र गौड़ के डंपर जब्त किया। तहसीलदार की सूचना पर पहुंचे खनन विभाग के अधिकारी की ओर से कार्रवाई की गई। गौरतलब है कि तहसीलदार की ओर से लगातार की जा रही कार्रवाई के चलते अभी तक चार ट्रैक्टर ट्रॉली संचालकों के खिलाफ कार्रवाई की जा चुकी है। आबूरोड से JAGRUK TV की रिपोर्ट।